नमस्कार, आप सभी का MBN Network पे बहुत स्वागत है। cbi ने शुक्रवार को संदेश खाली, वेस्ट बंगाल के संदेश खाली में कई जगहों पर छापेमारी की और इस दौरान cbi ने विदेशी पिस्टल समेत कई हथियार, बम और गोला बारूद जब्त किए हैं। इसके बाद एनएसजी कमांडो भी मौके पे पहुंचते हैं, क्योंकि आपको पता है कि पिछली बार एनआईए की टीम पर भी हमला हुआ था एंड ed की टीम पर भी हमला हुआ था। तो एनएसजी की टीम ने भी तलाशी अभियान चलाया और ये छापेमारी 5 जनवरी को शेख शाहजहां के घर दबिश देने गई ed की टीम पर हमले से जुड़ी हुई बताई जा रही है। कलकत्ता हाई कोर्ट के आदेश के बाद आपको पता है कि cbi ने संदेश खली में जमीन हड़पने और महिलाओं के साथ यौन अपराध के केस में पहली एफआईआर दर्ज की और मामले में 5 आरोपियों के नाम हैं। हालांकि ये कौन है अभी ये खुल करके सामने नहीं आया है, लेकिन इतना बताया जा रहा है कि ये सब प्रभावशाली लोग हैं। कलकत्ता हाई कोर्ट ने 10 अप्रैल को संदेश खाली मामले की जांच cbi को सौंप दी थी और अपने आदेश में ये कहा था कि cbi कोर्ट की निगरानी में जांच करेगी और रिपोर्ट सौंपेगी। अब इस पूरे मामले की अगली सुनवाई 2 मई को है, यानी कि नेक्स्ट वीक, ज़्यादा समय नहीं रह गया है और पूरा मामला अब काफ़ी गंभीर होता जा रहा है। इसी पे बात करते हैं और मेरे आज के बहुत ही खास मेहमान हैं KC Gupta जी, उनको मैं अपने साथ जोड़ लेती हूँ और फिर उनके साथ आगे बातचीत करते हैं। नमस्ते सर, बहुत स्वागत है आपका।
नमस्ते, धन्यवाद। आपके दर्शकों को भी मेरा नमस्कार।
सर, ये कार्रवाई बताती है कि टीएमसी नेता शेख शाहजहां और ममता सरकार की मुसीबतें अब आने वाले दिनों में काफी बढ़ने वाली हैं। जिस तरीके से लगातार कार्रवाई चल रही है और शुक्रवार को भी रेड होती है, एनएसजी की टीम वहां पहुंचती है, क्या कहते हैं सर?
देखिए, मुसीबतें तो जरूर बढ़ेंगी। इनफैक्ट मैं तो ये भी कहूंगा कि मुसीबत आने में समय लग गया, क्योंकि ममता दीदी जिस तरह की राजनीति करती हैं, हिंसा, व्यापक तौर पे हिंसा और आपराधिक तत्वों को प्रश्रय देने का ऐसा लगता है कि उनके राजनीतिक दर्शन का एक अनिवार्य अंग बन चुका है।
याद कीजिए, ये वही ममता दीदी हैं जिन्होंने जब शुरुआत की थी अपने राजनीतिक करियर की, तो जो समाज के सबसे गरीब लोग हैं, जो झोपड़पट्टी में रहते हैं, जो सभी साधनों से विहीन हैं, वंचित हैं, उन लोगों की चैंपियन बन के सामने आई थी और इनसे बहुत उम्मीदें थी। इनका रहन सहन इतना साधारण था, लगता था कि ये राजनीति को एक नई दिशा देंगी, जहां पे उस उन दिनों दूसरे राजनीतिज्ञ भिन्न भिन्न प्रकार से धन संपत्ति हासिल करने में रहते थे। ममता दीदी बहुत ही साधारण ढंग से रहती थी, सस्ती सी हवाई चप्पल, सबसे सस्ती साड़ी, और उनका रहन सहन इतना साधारण था कि वो बिल्कुल सबसे गरीब लोगों से जुड़ी हुई थी। और जुझारूपन भी में बहुत था, बहुत बुद्धिमान तो थी ही, चीजों को, सारे बड़े बड़े इश्यूज को बहुत जल्दी ये पकड़ लेती थी। अब कांग्रेस के नेता जब ये कांग्रेस में थी तो उनसे इनका बड़ा लंबा संघर्ष चला, क्योंकि जो कांग्रेस के मठाधीश थे, खासकर पश्चिम बंगाल के, वो इनको हजम नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि ममता दीदी बड़ा स्पष्ट बोलती थी और गरीब लोगों के हक में बोलती थी। इन्होंने यहां से शुरुआत की थी। अब धीरे धीरे इनका राजनीतिक रूपांतरण ऐसा हो गया, टोटल ट्रांसफॉर्मेशन कहना चाहिए, कि अब ये सत्ता के नाम पे कुछ भी कर सकती हैं, कुछ भी करती आई हैं, कर रही हैं, कई बरसों से कर रही हैं। उनके उस स्वरूप से आगे बढ़ के देखिएगा, जब ये वाजपेयी जी की सरकार में मंत्री बनी, केंद्रीय रेल मंत्री, इतना भारी भरकम मंत्रालय इनको मिला था, उसके बावजूद भी ये हर आए दिन वाजपेयी जी को परेशान करती थी। बात बात पे रूठ जाना, रूठ के कलकत्ता चले जाना, फिर अपना समर्थन वापस लेने की धमकी देना, यानी कि जितना ज्यादा उसमें से एक्सट्रैक्ट किया जा सके वो इनका प्रयास रहता था। चलिए वो भी चला गया। फिर एक दौर ऐसा भी था इनके राजनीतिक करियर में जहां से पता चलता है कि इनकी थिंकिंग में किस तरह का डिस्ट्रक्टिव, विनाशकारी परिवर्तन आया। जब टाटा नैनो अपनी गाड़ी का प्लांट वहां पे लगाने वाले थे सिंहभूम नंदीग्राम में, तब इन्होंने वहां पे इतना बड़ा आंदोलन छेड़ दिया कि जैसे टाटा वो अपनी जमीन को, इनकी जमीन को उठा के ले जाएंगे या मुफ्त में उनसे ले लेंगे, और ये प्लांट लगने से पश्चिम बंगाल के लोगों का कोई बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है। एक इस तरह का प्रचार इन्होंने किया और उसी प्रचार के बल पे इन्होंने इतना बड़ा आंदोलन खड़ा किया। अब लोगों को गुमराह करने की इनकी क्षमता बड़ी विशाल है, ये बात माननी होगी। शुरू में जब ये गरीबों की मसीहा बन के सामने उभरी और जिस ढंग जिस ढंग से इन्होंने उनके साथ कनेक्ट किया, अपने साधारण रहन सहन से, अपनी बातों से सीधा उनसे कनेक्ट होती थी, उसका किस प्रकार इन्होंने फिर दुरुपयोग किया, और उस दुरुपयोग के परिणाम ये निकले कि इतना बड़ा प्लांट जिसमें हजारों लोगों को रोजगार मिलना था, करोड़ों कितने रुपए का पश्चिम बंगाल की सरकार को रिवेन्यू मिलना था, वो प्लांट इनके उस उग्र आंदोलन की वजह से गुजरात में शिफ्ट हो गया। तो जो राजनीति का ब्रांड ममता जी तब से चला रही हैं, वो केवल और केवल इनके अपने और इनके अपनों के हित में है। वो ना आम जनता के हित में है, ना ही किसी सरकार के हित में है, और देश के हित में तो बिल्कुल भी नहीं है। भ्रष्टाचारियों का इतना जबरदस्त समर्थन ममता जी करती आई हैं, कई वर्षों से कर रही हैं। उसकी एक झलक हमने देखी थी जब कलकत्ता के तत्कालीन पुलिस कमिश्नर को पकड़ने के लिए cbi की टीम आई थी, तो उनके बचाव में ये खुद धरने पे बैठ गई थी। मैं समझता हूं भारत के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ कि कोई सत्तानशीन मुख्यमंत्री किसी भ्रष्ट अधिकारी को बचाने के लिए इस तरह से धरने पर बैठे। अब बात आई संदेश खाली की। संदेश खाली में भी यही सब कुछ सामने आ रहा है। इनका जो खास मुर्गा है वो शाहजहां शेख, वो पूरी तरह से आपराधिक तत्व है। उसमें न किसी नेता के गुण हैं, उसमें तो सामान्य आदमी के सामान्य गुण भी नहीं है। उसमें यदि कोई गुण है, गुण तो क्या उन्हें अवगुण कहना चाहिए, वो केवल और केवल एक छंटे हुए अपराधी के हैं। उसका राजनीतिक करियर हम पहले भी जैसे चर्चा कर चुके हैं। पहली बात तो वो आदमी बांग्लादेश से आया भाग के, ये मूल रूप से भारत का नागरिक नहीं है। फिर जैसे बंगाल में और लाखों लोगों ने किया, इन्होंने भी अपने कुछ कागजात वगैरह बनवा लिए, वोटर लिस्ट में आ गए। और चूंकि महत्वाकांक्षी बहुत था वो, तो जो उस वक्त की डोमिनेंट पार्टी थी सत्ता में जो थी सीपीएम, उनके नेताओं के साथ इन्होंने अपनी पींगे बढ़ानी शुरू की और उनके साथ रह गए और धीरे धीरे अपने अपराध का साम्राज्य भी बढ़ाते रहे। फिर जब 2012-13 में इनका पानी उतर गया सीपीएम का, तो ये ममता जी के साथ जुड़ गए। बीच में कुछ समय इन्होंने कांग्रेस के साथ भी कोशिश की, उसमें ज्यादा कामयाबी नहीं मिली इन्हें, तो फिर ममता जी के साथ लगे और ममता जी के साथ इनको बहुत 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 ज्यादा भाव मिले। प्रभाव का आलम ये कि एक तो इनकी अपनी निजी सेना है, इनके अपने जो लोग हैं वो 50-60 मोटरसाइकिलों पे हर समय इलाके में घूमते रहते हैं, जिनको उन्होंने नौकरी पर रखा हुआ है। लोगों को डराने धमकाने से लेकर उनकी जमीनों मकानों पर कब्जे से लेकर के तमाम तरह के आपराधिक कार्य वो करते हैं। और सबसे बड़ा कार्य लोकतंत्र की आ, कहना चाहिए डिससर्विस में जो करते हैं वो ये कि वो ये डिक्टेट करते हैं कि इन चुनावों में वोट किसको जाए, वो तय करते हैं। वो कहें तो सीपीएम को जाए, वो कहें तो ममता जी को जाए, किसी और को जाने का तो प्रश्न ही नहीं है, और अभी तो केवल ममता जी को जाए। और वो राजनीति में जो शाहजहां हैं वो आते अपनी जड़ें जमाते चले गए। इनके जो आका हैं उनको पैसा चाहिए, पैसे का प्रबंध कर देंगे, उनको वोट चाहिए, वोट का प्रबंध कर देंगे, उन्हें कोई और संसाधन चाहिए, गाड़ियां चाहिए, उसका प्रबंध कर देंगे। लोगों की जमीनों को हड़पा और फिर उनको भिन्न भिन्न नामों से उपयोग करने लगे। कहीं फिश मार्केट बना लिया, कहीं कुछ बना लिया। ममता जी इन सारी चीजों को जानते समझते हुए भी उनके आशीर्वाद से, उनके समर्थन से जो स्थानीय प्रशासन है उनका पूरा का पूरा सपोर्ट इन महाशय को है। और यहां तक रहा है <clears throat> कि यदि कोई व्यक्ति कोई शिकायत लेके पुलिस के पास जाए तो पुलिस का अधिकारी वो शिकायत पहले इनके पास भेज करके इनसे पूछता है कि सर बताइए इसमें क्या कार्रवाई करनी है अथवा नहीं करनी है। क्योंकि ये महाशय खुद अपना दरबार लगाते थे। ये लोगों से कहते थे कि सब कुछ मैं ही तो हूं, तुम्हें किसी को कोई दिक्कत है तो मेरे पास आओ, मैं उसका बिल्कुल इलाज करूंगा, इंसाफ करूंगा। और ऐसा नहीं है कि केवल इतना ही करते थे, जो ये अपने गलत तरीकों से पैसा कमाते थे तो उसका एक हिस्सा ये कुछ लोगों को देते भी थे, उनकी बेटियों की शादियों में उनकी मदद करते थे, किसी को मेडिकल इमरजेंसी है तो उसके इलाज के लिए भी। यानी कुल मिलाकर के इन्होंने अपना एक पैरेलल राज्य वहां पर स्थापित किया हुआ था। तो जो मॉडल ये ममता जी चला रही हैं, और फिर ये भी ध्यान रखिए कि शाहजहां शेख अकेला नहीं है, इनके जैसे उन्हें जाने कितने हैं। तो जो भारत के संविधान के अंतर्गत जो लोकतांत्रिक व्यवस्था पूरे देश ने अपनाई है, इन्होंने उसको बिल्कुल ही रिप्लेस कर दिया अपने किस्म के आ, क्या कहना चाहिए, गुंडा तत्व, गुंडों के साम्राज्य के द्वारा। ये स्थिति है।
आपने सर बहुत बड़ी बात कही कि ममता जी की याद दिला दी कि एक सिटिंग मुख्यमंत्री जो है धरने पे बैठ जाता है। और बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ हैं केजरीवाल में, arvind kejriwal I mean arvind kejriwal ji में और ममता जी में। और लास्ट के दिनों में देखिए इनकी काफ़ी बन भी रही थी। ये कांग्रेस के जो अध्यक्ष हैं खड़गे जी को मिलने जाते हैं, काफ़ी सारी इनकी इन्होंने वहाँ उस समय खेल तमाशे किए अपनी प्रेजेंस को बनाने के लिए इंडिया अलायंस में।
हम्म।
अब ये जो चीज़ें चल रही हैं, मैं आपको एक आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वहाँ पे एक रोड शो किया था, उसमें आप देखिए एक ज़बरदस्त जोश लोगों का देखने को मिलता है।
जी।
इसके अलावा उनकी रैलियों में भी देखा गया जो उन्होंने वेस्ट बंगाल में की, लगातार वो टाइम दे रहे हैं वेस्ट बंगाल को। और मतलब पहले तो वो संदेशखाली की महिलाओं से भी उन्होंने कांटेक्ट किया, कनेक्ट हुए उनसे। और अपने भाषण में वो मैं सुन रही थी, वो ये कह रहे थे कि मैं ये विश करता हूँ कि मैं अगला जन्म जब लूँ मैं वेस्ट बंगाल में जन्म लूँ। आप इसको चुनावी भाषण भी कह सकते हैं, लेकिन जिस फील से प्रधानमंत्री ने ये बात कही, लोगों ने इसको बहुत पसंद किया। अब ये सब जो चीज़ें हैं, एक तरफ ed की रेड चल रही है, एक तरफ ये बम धमा का सामान मिल रहा है, ये सब चीज़ें मिल रही हैं, तो इनका चुनाव पर कितना प्रभाव देखते हैं? क्योंकि इस समय अभी अ, अभी तो कई राउंड का चुनाव जो है बाकी है।
जी, आपके मुख्य प्रश्न का उत्तर देने से पहले मैं एक छोटी सी बात ऐड कर दूं, जो आपने ममता जी का और केजरीवाल साहब का जो आपने इनका तुलना की थी इनकी, उसके बारे में थोड़ी सी बात मैं कहना चाहता हूं कि बहुत सारे मामलों में तो दोनों बिल्कुल एक जैसे हैं, भाई बहन के जैसे ही हैं, लेकिन एक अंतर स्पष्ट जो दिखाई देता है वो ये है कि जिस स्तर पर ममता जी अपराधियों को संरक्षण देती हैं, केजरीवाल जी उस सीमा तक नहीं जाते। हालांकि मुस्लिम तुष्टिकरण की अपनी नीति के चलते।
वहां इन्होंने अपने एमएलए को पूरा संरक्षण दिया जो दिल्ली दंगों में इन्वॉल्व थे, वो तो इन्होंने किया। इसी तरह से खालिस्तानी जो एलिमेंट्स हैं उनके साथ भी उनके संबंधों की बात बार बार आती है, लेकिन कोई छुटभैया किस्म का गली मोहल्ले का गुंडा अपराधी वो अपने सर पे बैठा लें, कम से कम अभी तक तो केजरीवाल ने ऐसा नहीं किया है। ये डिस्टिंक्शन तो ममता जी के पास ही है। अब आई बात जो आपने मुख्य तौर पर की।
नहीं, मैं इसमें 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 सर मैं थोड़ा-सा ऐड ऑन कर दूँ कि arvind kejriwal जी चूँकि आजकल बड़े लाइमलाइट में हैं, हालाँकि वो जेल के अंदर हैं, तो उनकी हर बात पे नज़र रहती है आपकी हमारी।
जी।
तो arvind kejriwal मतलब अ, गली के गुंडे को क्यों मुँह लगाएँगे जब वो इतना बड़ा गुंडा उनकी जेब में बैठा हुआ है पन्नू, उनको गली के गुंडे की ज़रूरत क्या है?
जी।
बड़े-बड़े बड़े मतलब इंटर अ, इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय गुंडे उनकी जेब में हैं, तो उन्हें गली मोहल्ले के गुंडों की ज़रूरत नहीं है।
<laughs>
जी सर, कैरी ऑन प्लीज़।
देखिए, अंतर्राष्ट्रीय नहीं तो राष्ट्रीय स्तर के तो बहुत से जो भ्रष्टाचारी लोग हैं उनके संपर्क भी ममता जी से हैं। शारदा चिट फंड का मामला हम सबको मालूम है, और भी कितने तरह के जो घोटाले सामने आ रहे हैं वो सब चीजें हैं।
जी, जी।
खैर चलिए इस बात को छोड़िए।
जी।
जहां तक आपका जो मुख्य प्रश्न आपने अभी मुझसे किया कि ये जो घटनाएं पश्चिम बंगाल में हो रही हैं और जो सामने आ रही हैं, उसका इन चुनावों पे क्या प्रभाव होना है। तो एक बात तो साफ है कि ये चीजें ममता जी के खिलाफ तो जाएंगी ही। देखिए, अब तक क्या था कि ये कहते थे कि भाई आ, ममता का टोटल कंट्रोल वहां के इलेक्टोरेट पे है। हालांकि पिछले चुनाव में बीजेपी ने काफी बड़ी उनको टक्कर दी थी, लेकिन वो पूरी तरह से कामयाब नहीं हुए थे। और फिर उसका बदला उन्होंने निकाला था।
इस बार का डेंट इस इस बार का डेंट बदला अ, इस बार का डेंट जो है वो बड़ा है।
इस बार का डेंट बड़ा है, इसलिए बड़ा है क्योंकि संदेश खाली को अगर आप एक समझें कि एक नमूना है वो, ये अभिव्यक्ति है उन हजारों महिलाओं की जिनका बरसों बरस तक शोषण किया गया। शोषण तो छोटा शब्द है, यौन दासियों के रूप में उनका प्रयोग किया गया।
जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
किसी भी महिला के लिए, किसी महिला के सम्मान के लिए इससे बुरी बात क्या हो सकती है कि जो कभी मध्य युग के अंधे युग में जो होता रहा दुनिया के दूसरे हिस्सों में, कुछ वैसा ही व्यवहार 21वीं सदी के लोकतंत्र में भारत में महिलाओं के साथ हो।
जी, जी।
ये बहुत गंभीर मामला है।
बिल्कुल।
और चूंकि बाकी बंगाल आमतौर पे राजनीतिक रूप से ही बड़ा सजग है, महिलाओं को लेके भी वहां पूरी सजगता है। हमें कहने में कोई हर्ज नहीं है कि दिल्ली जैसे शहर की तुलना में कोलकाता शहर में आज भी महिलाओं को ज्यादा सम्मान मिलता है, ममता की वजह से नहीं कि बंगाल की अपनी संस्कृति में देखिए उनकी आराध्या देवी जो हैं काली माँ हैं।
अपनी संस्कृति है, एग्ज़ैक्टली। बिल्कुल, काली माँ।
और आप अगर उनके जो बड़े साहित्यकारों के साहित्य को पढ़ें, बंकिम चंद्र चटर्जी हों या शरद चंद्र हों या दूसरे जो उनके बड़े लेखक हुए हैं अब तक के लीजेंडरी, उनके इतिहास को पढ़ने से ज्ञात होता है कि आज ही से नहीं, सदियों से, सदियों सदियों से पश्चिम बंगाल एक तो राजनीतिक चेतना उनमें पूरी घनी है और दूसरी बात महिलाओं के प्रति पूरा पूरा सम्मान है, वो आदर करते हैं। कुछ तत्व तो हमेशा ही गलत हो जाते हैं।
बिल्कुल।
अब ममता जी के संपर्क में ऐसे लोग हैं जो
नहीं, नहीं, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। टैगोर की जो टैगोर की जो महिला किरदार है, बड़ी बोल्ड हैं वो।
जी, बड़ी बोल्ड भी हैं, उनका उनका चरित्र उज्जवल है, वो बोल्ड हैं और उनकी कुल आभा ऐसी आती है कि न केवल महिलाएं बल्कि पुरुष भी उनका बहुत सम्मान करते हैं।
अगर आपने जी। जी। जी, जी।
जब संदेश खाली की महिलाएं खुल के सामने आ गई हैं, बहुत अरसे तक तो डर के मारे चुप रही, मजबूरी है, गरीब बेचारी, और फिर इतनी बड़ी ताकत से कैसे टकराएंगी। लेकिन कहते हैं कि सहने की सीमा होती है, जब वो सीमा आ गई तो वो निकल पड़ी है कि अब चाहे जो हो, अब तो हम इस गुंडागर्दी के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद करेंगे। ये बातें जब राज्य के बाकी हिस्सों में जाएंगी जो कि ऑलरेडी जा रही हैं, तो निश्चित रूप से इसका खामियाजा ममता दीदी को भुगतना पड़ेगा, क्योंकि महिलाओं, और फिर वो खुद महिला है, एक महिला मुख्यमंत्री के शासन में बंगाल में महिलाओं की इतनी बड़ी संख्या के साथ इतना बड़ा दुर्व्यवहार, उनका इतना बड़ा अपमान, मैं समझता हूं कि बंगाल की जनता उसे उसकी अनदेखी नहीं कर सकती। और फिर उनके जो गुंडा तत्वों के साथ जिन जिस प्रकार से संबंधों का खुलासा हो रहा है, उसे भी वहां का भद्र लोग जरूर इस बात की नोटिस लेगा। बीजेपी के खिलाफत उनके मन में जो भी है, लेकिन खरी बात तो खरी होती है, उन्हें उसका नोटिस लेना होगा।
एग्ज़ैक्टली।
और अगर ऐसा हो गया तो फिर जिस कभी ममता दीदी खुद परिवर्तन की बात करती थी, वो तो कोई परिवर्तन हुआ नहीं, और हुआ भी तो केवल नेगेटिव सेंस में हुआ। मैं समझता हूं कि इसका एक बड़ा पॉजिटिव इफेक्ट बंगाल की जनता के हक में और ऑब्वियसली बीजेपी के हक में भी पड़ने की पूरी संभावना है।
आपने बिल्कुल सही कहा सर। शेख की बात करें तो ऐसे कई शेख वेस्ट बंगाल में बैठे हुए हैं, छिपे हुए हैं। आ, मैं ये जानना चाहती हूँ कि ये ऐसे ही शेखों की वजह से ममता दीदी ने अपने मैनिफेस्टो में सीएए और एनआरसी का जिक्र किया है कि वो इसे ख़त्म कर देंगी अगर वो जीतती हैं। तो ये जो आवाज़ उन्होंने उठाई है, फिर वही केजरीवाल का नाम आता है, उन्होंने भी विरोध किया था और इन्होंने भी विरोध किया, दोनों भाई बहन एक जैसे हैं।
देखिए, ये विरोध जो है इनका, चाहे वो ममता जी का हो, चाहे कांग्रेस का हो, चाहे केजरीवाल का हो या अन्य विपक्षी दलों का, उसका कुल आधार उनकी तुष्टिकरण की राजनीति है। दुर्भाग्य यह है कि एक ऐसा कानून जो उन मजलूमों को, जो अल्पसंख्यक इन पड़ोसी देशों में रह गए थे विभाजन के समय और अफगानिस्तान में तो पहले से भी थे, उनके साथ जिस तरह का व्यवहार हुआ और फिर उस उत्पीड़न से डर के, घबरा के, किसी तरह से अपनी जान बचा के वो भारत में आए और यहाँ आए भी उनमें से हजारों लोगों को तो दशकों बीत चुके हैं, बरसों नहीं दशकों, और वो बिना किसी नागरिकता के अपना जीवन जी रहे हैं। आप कल्पना करके देखिए, एज ए स्टेटलेस जिसको हम बोलते हैं, वो किसी देश के नहीं रह गए, यहाँ रह रहे हैं लेकिन उनके उनका रहने का स्टेटस क्या है, नागरिक तो है नहीं। तो मोदी सरकार ये जो कानून लेकर के आई थी वो ऐसे लोगों की मदद के लिए ही लेकर आई थी, क्योंकि उनकी एंट्री निश्चित रूप से भारत में भारत के कानून के अनुसार नहीं है, क्योंकि वहां की विशेष परिस्थितियों से मजबूर होकर वो यहाँ पे आए थे। तो जाहिर सी बात है कोई वीजा लेके तो आए नहीं थे। और ये एक ऐसी चीज है जो उनको सामान्य कानून के अंतर्गत नागरिकता नहीं दी जा सकती। इस अड़चन को दूर करने के लिए ये कानून आया था, CAA, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। लेकिन जो शातिर किस्म के विपक्षी दल हैं, इनफैक्ट सारे ही हैं, किसी एक का नाम क्या लेना,
हम्म।
उन्होंने इसको ऐसा ट्विस्ट दे दिया कि साहब इस कानून की आड़ में ये आपकी नागरिकता छीन लेंगे मुसलमानों की। ओवैसी जैसे नेता जो बहुत पढ़े लिखे हैं, बड़े विद्वान हैं, बहुत अच्छा भाषण करते हैं, वकील हैं, बहुत बहुत होशियार वकील हैं, और ऐसे होशियार वकीलों की कमी दूसरे दलों में भी नहीं है, कांग्रेस में भी नहीं है।
जी।
मुझे हैरानी इस बात की है,
होशियार लोग होशियारी से बात करते हैं ना।
मुझे हैरानी इस बात की है कि इतने पढ़े लिखे विद्वान और इतने आ, कहना चाहिए काबिल वकील जब इस तरह की बेहुदा बात करते हैं तो पता लगता है कि उनकी सिंसेरिटी भारत के कानून के प्रति क्या है। मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी की ओर से आधिकारिक तौर पर बार बार यह बात कही जा चुकी है कि ये कानून नागरिकता देने के लिए है, लेने के लिए नहीं है।
जी, बिल्कुल।
खुद मैंने भी उस कानून को पढ़ा है।
हम्म हम्म।
मुझे कहीं भी एक शब्द ऐसा दिखाई नहीं पड़ा जो किसी की नागरिकता लेने का उल्लेख उसमें हो। हाँ, उन्होंने छह कम्युनिटीज की उसमें बात की है, जिसमें हिंदू, सिख, ईसाई, पारसी और बौद्ध, ये छह कैटेगरी चूंकि छह की चहों इन तीन देशों में अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इनमें मिनोरिटी में है और वो वहां पे अल्पसंख्या में है और इतने ज्यादा कम हो गए हैं कि उनका वहां अफगानिस्तान में तो कोई बचा ही नहीं है और पाकिस्तान में भी संख्या नगण्य सी है उनकी, और जो हैं भी वो भी बड़ी मुश्किल से सर्वाइव कर पा रहे हैं वहां पे, जितने चैलेंजेस उनके सामने हैं। और इनमें से जो बड़ी संख्या में लोग वहां से भागकर भारत में आ गए हैं, यहाँ शरण लिए हुए हैं, लेकिन उनको सरकारी प्रश्रय कोई भी नहीं है आज की तारीख में, क्योंकि वो यहाँ के नागरिक नहीं है, तो उनको नागरिकता देने के लिए कानून बनाया था। और ये शातिर लोग कहते हैं कि साहब आपकी नागरिकता चली जाए। बड़ी हैरानी की बात है। आपके भाईजान जो हैं ओवैसी साहब का एक बयान मैं टीवी पे देख रहा था और उनका तर्क उसमें यह था कि हम सीएए को आइसोलेशन में नहीं देख सकते, सीएए के साथ एनआरसी आएगा और एनआरसी आएगा तो उनसे नागरिकता के दस्तावेज मांगे जाएंगे और ये अनपढ़ मुसलमान लोग वो कागजात दिखा नहीं पाएंगे, तो वो उनको उनकी नागरिकता छीन लेंगे जिनको पहले से मिली हुई है। अब इससे ज्यादा शरारतपूर्ण बात कोई नहीं हो सकती। वो अपनी सारी कानूनी प्रतिभा का उपयोग लोगों को मिसगाइड करने में, मिसलीड करने में और देश में, समाज में विद्वेष की भावना पैदा करने में लगा रहे हैं। मुझे कहने में कोई संकोच नहीं है। पहली बात तो ये कि जो एनआरसी है असम में तो लड़ी है, जो असम में इतना बड़ा आंदोलन हुआ था आपको पता है, हजारों लोग मारे गए थे और इन विदेशियों के खिलाफ, खासकर वो बांग्लादेश आए हुए मुस्लिम ही थे जो गैर कानूनी तरीके से लाखों की तादाद में आ गए थे और वो यहाँ के सिस्टम में भी घुसपैठ कर गए थे। उन्होंने अपने राशन कार्ड बनवा लिए, वोटर कार्ड बनवा लिए और बनवाने वाले ज्यादातर कांग्रेस के नेता ही थे अपने वोट बैंक के रूप में।
तो जब उनका इतना ज्यादा संख्या हो गई कि असम की डेमोग्राफी को खतरा पैदा हुआ, तो वहां के विद्यार्थियों ने, छात्रों ने आंदोलन शुरू किया था। आसू, ऑल असम स्टूडेंट यूनियन करके उन्होंने शुरू किया, बाद में एजीपी बनाया, असम गण परिषद उन्होंने बनाया, सरकार में भी आए। तो वो सब के बैकग्राउंड में एक जो समझौता हुआ इनका भारत सरकार के साथ, उसमें तय किया गया था कि भैया हम ऐसे ऐसे कर लेते हैं। उसी के तहत एनआरसी बना था। उस एनआरसी में भी इतनी ज्यादा मुकदमेबाजी हो गई है, वहां जो ट्रिब्यूनल थे उन्होंने जिन लोगों को आइडेंटिफाई किया भी है कि उसका कोई भी सिग्निफिकेंट इफेक्ट उन लोगों पे नहीं है, हालांकि वो गैर कानूनी रूप से आए थे। या संदेश खाली वाले जो ये हैं हीरो शेख शाहजहां, ये भी उन्हीं में से एक हैं।
जी, जी। जी, ये सब बांग्लादेशी हैं सर।
बाकी देश में एनआरसी को लागू अभी तक नहीं किया गया है, और अगर कभी किया भी जाता है, अगर सरकार की मंशा है भी कि अगले टर्म में हो सकता लागू कर दें, क्योंकि हमारे गृह मंत्री ने किसी स्टेज पे बात कही भी है, तो एक बात साफ साफ ये है कि यदि आप भारत के नागरिक हैं सही तरीके से, तो तब तो आपको कोई खतरा है नहीं। अगर आप घुसपैठिए हैं तब भी आपको मौका दिया जाएगा साबित करने का कि साहब आप यहाँ के बोनाफाइड रेजिडेंट हैं, जो कट ऑफ डेट उसमें रहेगी कि आप उस डेट से पहले के आए हुए हैं, भले ही गैर कानूनी आए हों, तब भी आपको कोई खतरा नहीं है। खतरा केवल उन लोगों को है जो विशुद्ध घुसपैठ करने की नीयत से आए हैं, या जो जिनके मंसूबे आतंकवाद को फैलाने के हैं, या देश में दूसरे किस्म की गड़बड़ियां करने के हैं, जो स्पॉन्सर्ड होकर के आए हैं, किन्हीं बड़ी ताकतों के मोहरे बन करके आए हैं। चिंता की बात केवल उनको है। जैसे मोदी जी कहते हैं ना कि डर किसको है, जो भ्रष्टाचारी है वो जेल में जाए। उसी तर्ज पर नागरिकता जाने का डर केवल उन लोगों को होना चाहिए जिनकी नीयत ठीक नहीं है और जो गैर कानूनी फुटिंग पे है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
बाकी तो मैं कोई दिक्कत देखता नहीं हूं इस, ना इस कानून में और ना इसके तारतम्य में जो एनआरसी जब भी आता है ना उसके होने में।
ये अ, जिसकी हम बात कर रहे हैं शेख, ये खुद एक मजदूर की तरह बांग्लादेश से आया था।
जी।
आज की तारीख में इसके पास ये समझ लीजिए कि करोड़ों रुपए की संपत्ति है।
कई घोटालों में इनके नाम हैं।
बिल्कुल है। हम्म, और कितनी सारी जब्त भी हो गई है।
मैंने मैंने जी, जी, काफ़ी सारी ज़ब्त भी हो गई है एंड मैं यही जानना चाह रही थी, मैंने आपसे पूछा भी था अभी, कि ऐसे कई लोग ममता जी ने पाले होंगे, ममता दीदी ने, जो बांग्लादेश से आए हुए हैं, अब उनको बचाने के लिए ये कैसी सियासत कर रही हैं।
सियासत तो स्पष्ट है, वोट बैंक की तुष्टिकरण की है। यहां से कम पड़े तो वहां से इंपोर्ट कर लो। आखिर बांग्ला भाषी हैं,
जी।
चेहरे मोहरे से भी वैसे ही लगते हैं तो पहचाने नहीं जाएंगे, फिर आप कहेंगे फटाफट आप कागज बनवा दीजिए।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म, हम्म।
तो ममता जी का जो सारा का सारा देखिए राजनीति है, जैसा हमने कहा कि एक तो सबसे प्रमुख वो मुस्लिम तुष्टिकरण पे है, उन्हीं के राज्य में है जहाँ पे रामनवमी की एक जुलूस की परमिशन नहीं दी जाती और जुमे के दिन नमाज की और तमाम तरह की चीजों की कभी दी भी गई है परमिशन तो उनके रूट चेंज करवा दिए गए हैं। ये सब इन्होंने कहा है और वहां के लोगों को लगता है कि भाई हम तो ऐसा महसूस करते हैं कि जैसे हम किसी मुस्लिम राष्ट्र में रह रहे हों। तो ममता जी की राजनीति का तो आधार बिंदु यही है कि कैसे भी करके येन केन प्रकारेण हमको कुर्सी में बने रहना है, उसके लिए जो बहुसंख्यक लोग हैं उनका समर्थन उनको नहीं है, तो जो अल्पसंख्यक हैं उनका समर्थन ले लो, उसके लिए कोई भी समझौते करने पड़े, कानून के साथ करने पड़े, मोरालिटी नैतिकता के साथ करने पड़े, राजनीतिक शुचिता के सिद्धांतों के साथ करना पड़े, कुछ भी करना पड़े, हमको सत्ता में रहना है और इन लोगों के वोट लेना है। बाकी जो दूसरे मतलब बहुसंख्यक भी लोग हैं उनमें से जो गरीब गुरबे हैं उनको मिस मिसलीड करके, मिसगाइड करके, देखिए सन 1977 में मैं समझता हूं सीपीएम की सरकार आई थी जो खुद को भी गरीबों का मसीहा कहते थे।
जी।
उसके बाद ममता जी की आ रही है, किसी और की तो आई नहीं। सन सत्तर से आज तक चौबीस और तेरह सैंतीस वर्ष हो गए हैं। इन सैंतीस वर्षों में जिन लोगों के ये मसीहा होने का दावा करती रही दोनों पार्टियां, उनके जीवन स्तर में क्या परसेप्टिबल चेंज आया है? अगर कोई इंडिपेंडेंट एजेंसी इस बात का आकलन करे तो मुझे विश्वास है कि उसका जवाब यही होगा कि कोई गुणात्मक परिवर्तन उनकी दशा में नहीं हुआ है, कोई सुधार उनके जीवन स्तर में नहीं हुआ है। इससे साफ-साफ ये पता चलता है कि उन गरीब लोगों के प्रति जिनका ये दिन रात गुणगान करते हैं, जिनके नाम पे सत्ता हासिल करते हैं, उनके वास्तविक कल्याण के लिए ये लोग कितने प्रतिबद्ध हैं।
अभी आप इस सरकार की बात करिए केंद्र में, या कुछ चीजें आप ठोस रूप में बता सकते हैं, जैसे मोदी जी अपने भाषण में बोलते भी हैं, भाई इतने करोड़ लोगों के घरों में आपने गैस के कनेक्शन दे दिए हैं, इतनी मुद्रा लोन का आपने कर दिया है। अभी आंकड़े मेरे पास नहीं है, लेकिन बहुत बड़ी संख्या में है वो सबके सब,
जी, बहुत बड़ी संख्या में, करोड़ों में है।
तीन करोड़ों में, हर हर आंकड़ा करोड़ों में है।
जी।
तो वहां वो कह सकते हैं, जब वो कहते हैं कि हाँ हम जो समाज का गरीब तबका है उसके लिए काम करने में प्रतिबद्ध हैं, तो वो अपनी बात के समर्थन में कुछ ठोस आंकड़े देते हैं। लेकिन ममता जी क्या दे रही हैं? आप उनके नाम पे आपने एकमात्र जो बड़ी इंडस्ट्री आने वाली थी आपने उसको भगा दिया, रोजगार के अवसर थे आपने वो खुद गंवा दिए। अब तुम मोदी से सवाल करोगे मोदी जी रोजगार कहाँ है? तो ये राजनीति जिस ब्रांड की है, देखिए मैं तो आ, मानता हूं कि ये आ, ये सही मायने में जिस लोकतंत्र की अवधारणा हमारे संविधान के निर्माताओं ने की थी, वो लोकतंत्र बिल्कुल नहीं है पश्चिम बंगाल। उसकी जगह पे गुंडा तंत्र गुंडा तंत्र वहां पे चल रहा है।
जी, जी। जी, आपने बहुत बड़ी बात कही है सर।
उम्मीद करते हैं कि बंगाल की
जी, जी।
जी।
अगर अगर कुछ चीज़ों में परिवर्तन दिखता है, सत्ता में परिवर्तन होता है, तो चीज़ों में भी परिवर्तन दिखाई देगा, जिसके लिए सब प्रयास किए जा रहे हैं। आपने सर मेरे शो के लिए समय निकाला और इतनी अच्छी जानकारी दी, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
Thank you.